Hello friends, आज मैं आप लोगों से बात करूंगा Transcription की एक्यूरेसी के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, Transcription जो है ये एक life-line है stenography के लिए। चाहे किसी भी स्पीड पर कोई हो, उसके लिए Transcription बहुत ज़रूरी है। मैंने अपनी पिछले videos में Transcription के बारे में कुछ वीडियो इशू की हुई हैं, जिसमें इम्पोर्टेंस ऑफ Transcription है, Punctuation in Transcription है, Transcription कितनी करनी चाहिए रोज़ाना उस बारे में भी है, Transcription से डर क्यों और why to type transcription daily, ये सब मैंने टॉपिक्स पहले लिए हैं। आज मैंने Transcription की एक्यूरेसी के बारे में ये बनाई है वीडियो। Stenography field में मेरा अपना experience, अपनी knowledge जो भी है उसके हिसाब से मैं आपसे शेयर करूंगा डिटेल्ड स्टेप्स कि क्या क्या स्टेप्स हमें लेनी चाहिए, Transcription कैसे करनी चाहिए, क्या राइट वे है और उससे कैसे इम्प्रूवमेंट आती है और अच्छी Transcription किसको कहते हैं। मैंने कोशिश की है इस सारी चीज़ को एक डॉक्यूमेंट बनाकर आपको देने के लिए, ताकि आप इसको अच्छी तरह से पढ़ के और समझ सकें। सबसे पहले हमें कहते हैं treat it as a test and not a formality. Number 1, रोज़ जो भी हम Transcription करते हैं उसको हमें एक test की तरह लेना है और डेली जब हम करते हैं तो ये हमें अपना प्रोग्रेस दिखाती है। एक ये हमारे लिए मिरर है, एक शीशा दिखाती है हमें कि ये आजकल सिचुएशन है आपकी, कि कैसे प्रोग्रेस चल रही है आपकी। So it needs to be treated as a test and needs to be taken seriously. इसीलिए हमें we should write the dictation on a proper shorthand notebook. आप अपनी पेंसिल, शार्प पेंसिल से लिखें या पेन जिससे भी लिखते हो, लेकिन ये नहीं कि कोई सी पेंसिल ले ली लिख दिया। No, we should prepare ourselves for transcription whenever we write it. दूसरा पॉइंट है read the dictation before you start typing. जब आप dictation ख़त्म कर लेते हैं तो एक रूटीन बनाइए, मेक it a point कि आप उसको सबसे पहले पढ़ेंगे। जितना भी समय हो वो दूसरी बात है, लेकिन आपको पढ़ने की हैबिट ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि जब हम रीडिंग करते हैं लिखी हुई dictation की और हमारे माइंड में सारे वर्ड्स फ्रेश होते हैं, हम अपने आउटलाइंस को कहीं करेक्ट भी कर सकते हैं, कहीं रिकॉल कर सकते हैं, कोई आपका आउटलाइन ठीक नहीं डाली उसको ठीक डाल सकते हैं, साइड में आप वर्ड्स लिख सकते हैं और जो डिफ़िकल्ट या सब्सटीट्यूटेड वर्ड्स हैं उसको भी आप थोड़ा री आउटलाइन कर सकते हैं, what ever it is. तो रीडिंग करना it is a must after every dictation. इसके अलावा हम जब भी transcribe करते हैं और type करते हैं उससे हमारी Transcription स्मूथ हो जाती है, हमें बार बार पीछे नहीं जाना पड़ता, बैक स्पेसेस यूज़ नहीं करने पड़ते, क्योंकि हम उसको पढ़ चुके हैं, हम उसका मतलब समझ चुके हैं।
दूसरा ये है कि let us take more time in reading. आपको रीडिंग का टाइम हर टेस्ट में मिलता है। Transcription जो आप रूटीन में करते हैं उसके लिए तो आप ले ही सकते हैं। कोशिश करिए जितने टाइम आपको dictation हो उतना टाइम रीडिंग में ज़रूर मिलना चाहिए आपको। और कहीं अगर किसी टेस्ट में अगर आप सोचते हैं कि टाइम कम मिला है तो मैं तो यही करता रहा हूँ कि Transcription, क्योंकि typing स्पीड अच्छी होती है तो हम थोड़ा सा टाइम उसमें से निकाल के पहले Transcription को डिक्टेशन को अच्छी तरह पढ़ लेते हैं ताकि हमें typing करते वक्त कम से कम प्रॉब्लम आए। और जितनी जल्दी हम typing कर लेंगे उतनी जल्दी हम उन चीज़ों को रिव्यू भी कर सकते हैं, उसका टाइम हमें मिल जाता है। तीसरा पॉइंट है कि आप try to understand the meaning. Transcription should preferably be typed in double space and a print taken on a paper. कोशिश करके डबल स्पेस में करिए और प्रिंट भी लीजिए। रीज़न बीइंग, जहाँ भी आप टेस्ट के लिए जाते हैं अगर वहाँ रिक्वायरमेंट है डबल स्पेस की और आपको याद नहीं रहता या आप रूटीन में नहीं हैं तो वो आप नहीं कर पाते। और make it a habit of understanding the meaning of the sentence before you type. जैसे मैंने अभी पहले भी कहा था, जब आप मीनिंग समझ जाते हैं तो सेंटेंस को बनाने में आपको आसानी हो जाती है, आउटलाइन को पढ़ने में आसानी हो जाती है। और जैसे कई लोगों की लाइन मिस हो जाती है तो वो चीज़ नहीं होती उन केसेस में जब आप उसका मीनिंग लेके साथ के साथ type करते रहते हैं तो। So try to understand the meaning, जैसे जैसे आप करते हैं उसको मीनिंग समझने की कोशिश कीजिए। और Punctuation के लिए ऑफ कोर्स आपको केयरफुल रहना ही है। 4 is mark the mistakes honestly. मैं तो हमेशा ये सजेस्ट करूँगा कि आप बिल्कुल ऑनेस्टली अपने पेपर को चेक करिए, चाहे आप करें चाहे कोई दूसरा करे। और ये नहीं होना चाहिए कि कोई और करे तो आपको लगे कि ज़्यादा मिस्टेक्स निकल रही हैं। कोई कंसेशन न खुद देना चाहिए न किसी से लेना चाहिए। और ये हमारे अपने इंटरेस्ट में होता है, जितना हमें पता लगेगा मिस्टेक्स हैं उतना हम आगे उसको कॉन्शियस होंगे रिपीट ना करने के लिए। रेड पेन से करिए मार्क करके, ताकि क्लियर पता लगे कि कौन कौन सी किस तरह के मिस्टेक्स हैं। और checking and identification of the mistakes preferably done as per the standard laid down by SSC. SSC ने बता रखा है कितनी मिस्टेक्स, किस तरह की एरर की कितनी मिस्टेक्स हैं। और मैंने एक टेबल भी दी है इस आने वाली स्लाइड्स में, आप देखिए ध्यान से। आप चाहें तो एक ऐसी टेबल भी आप बना के रख सकते हैं साथ में, जिसमें देखेंगे आप टिप्स फॉर Transcription, ये जो सॉरी डिस्क्रिप्शन दे रखी है मैंने मिस्टेक्स की कि किस में फुल मिस्टेक्स है, किस में हाफ मिस्टेक्स है। इनके सामने लिखते रहिए। टाइम टेकन फॉर typing भी इसमें लिखिए ताकि आपको पता लगे कितने देर में आप type कर रहे हैं। तो ये दो स्लाइड्स हैं और जो वर्ड सब्स्टिट्यूट किए जाते हैं उनको भी आप ध्यान से लिख सकते हैं कि कौन कौन से मेरी कैसी गलती हो रही है। तो ये एक टेबुलेटेड फॉर्म में आप बना के कर सकते हैं। नंबर 5 है take the mistakes in the right spirit. हम जब भी Transcription करते हैं हमारा पर्पज़ ये होता है कि हम उससे ज़्यादा से ज़्यादा उसमें सीखें ताकि हम जो नेक्स्ट टाइम Transcription करें तो उसमें इम्प्रूवमेंट कर पाएँ। हर Transcription हमें कुछ ना कुछ सिखाती है और उसी से ही हमारा कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट होता है। ज़्यादा मिस्टेक आने से हमें डिस्करेज नहीं होना, इन the sense कि ज़्यादा मिस्टेक्स हैं तो इसका मतलब हमारे पास स्कोप और ज़्यादा है करने का, हमें और करना है। और टफ पैसेज होता है तो उसको एक अपॉर्चुनिटी समझिए कि हाँ ये टफ पैसेज है तो मैंने ज़रूर करना है ताकि मुझे पता लगे मैं कितने पानी में हूँ। तो और टफ मैसेज ही हमें ज़्यादा वर्ड्स देता है नए सीखने के लिए। Sixth point is adequate practice of words and phrases. मेरी सजेशन ये है कि फिज़िकल रिकॉर्ड रखिए आप अपनी हर Transcription का, पेपर के ऊपर करेक्टेड जो होती हैं उनको रखिए अपनी फ़ाइल में ताकि आप अपनी जो प्रोग्रेस है उसको मॉनिटर कर सकें कि मेरे पोजीशन कैसे चल रही है, कितने परसेंट मिस्टेक्स आ रही हैं मेरी और किस तरह की मिस्टेक्स आ रही हैं, क्या वो कंट्रोल हो रही हैं नहीं हो रही। उसके बाद after we understand each and every mistake we need to do adequate practice of new words and phrases. जो भी आपको नए वर्ड आए हैं हो सके उनका मीनिंग भी देखिए, उनकी आउटलाइन देखिए, फ्रेजेस जितने भी आप बना सकते हैं उनकी प्रैक्टिस कीजिए और प्रैक्टिस इतनी कीजिए कि कम से कम 3-4 बार उस पैसेज को रीराइट करिए, dictation से सिर्फ लिखिए और 3-4 बार मिनिमम है। आप जितना ज़्यादा लिखेंगे और जितनी आपकी परफेक्शन आएगी उतना आपकी जो नेक्स्ट Transcription है उसमें इम्प्रूवमेंट होगा। The more we realize the importance of the transcription and do it religiously, the more we can gain out of it. और transcription, not to do transcription on a particular day, जब आपका मूड ठीक नहीं है, सपोज आज आप नहीं करना चाहते तो मत कीजिए, लेकिन ऐसा मत कीजिए कि उसको थोड़ा सा करके छोड़ दें आप, उससे हमारी आदत ख़राब हो जाती है। That's not a good habit. Better है नहीं करना, बजाय इसके कि आप उसको हाफ हार्टेड करें या इनकम्प्लीट करें।
Then in case we develop a habit of doing the daily transcription in the proper way, we would not feel any difference. ना हमें नर्वसनेस होगी, ना हमें किसी चीज़ का डर होगा, क्योंकि हम एक रास्ते से, बिल्कुल ठीक रास्ते से करते आ रहे हैं उस चीज़ को, और हमें रूटीन हो जाता है कि हम एग्ज़ाम में गए तो हमने ऑटोमेटिकली वैसे ही किया, और परफॉर्मेंस का भी हमें ऑलमोस्ट अंदाज़ा लग जाता है कि हमारी परफॉर्मेंस कैसी रहेगी, एक रूटीन बन जाता है। तो we have to do it, this is the right way I think. And